प्रियंका, एक डॉक्टर होने के नाते जो जिम्मेदारी होती है वो डॉक्टर्स निभा रहे हैं, लेकिन अगर इस तरह की बदसलूकी बार बार होगी तो उनके पास भी विरोध ही एक तरीका है, भले ही अध्यादेश आ गया हो।
जी बिल्कुल, और यही एग्जाम्पल हमने आज देखा जो एल एन जे का भी आप सुनवा रही थी कि तमाम डॉक्टर्स ने एक वीडियो रिलीज़ किया है जिसपे वो बता रहे हैं कि चौबीस चौबीस घंटे काम करते हैं। ऐसे में खासतौर पर जो कोरोना पेशेंट्स के साथ रिलेटिव्स आए रहते हैं वो बदतमीजी करते हैं। कल का मामला ताज़ा है जहां पर बताया जा रहा है कि आर एम एल अस्पताल से एक कैट एम्बुलेंस एक मरीज़ को लेकर आर एम एल अस्पताल से एल एन जे पी तक पहुंची थी। वहां मरीज़ को उतारने की कोशिश की तो वहां बताया गया कि उस मरीज़ को वहां पर नहीं लाया जाएगा। कैट्स के कर्मचारी का आरोप है कि उसके साथ जो हॉस्पिटल का स्टाफ है उसने बदतमीजी की, मारपीट की, उसका वीडियो भी सामने आया है। उसके बाद डॉक्टर्स ने ये वीडियो रिलीज किया है जहां पर उनका कहना है कि बदतमीजी डॉक्टर्स के साथ, डॉक्टर स्टाफ के साथ, हॉस्पिटल के गार्ड्स के साथ हो रही है। और ऐसे में ये एक सिर्फ एक प्रकरण है, इससे पहले भी कई इस तरीके के मामले, खासतौर पर एल एन जे के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो कोरोना पेशेंट्स हैं, जमातियों को लेकर यहाँ पर बात हुई कि एक नर्स ने आरोप लगाया कि उनके साथ बदतमीजी यहाँ पर हो रही है। तो इस पूरी घटनाओं को देखकर अब डॉक्टर और नर्सेज तमाम इन लोगों ने एक वीडियो जारी करके अपनी परेशानी को सामने रखा है। हालांकि ये बिल्कुल उसी समय पर ये वीडियो जारी हो रहा है जब अध्यादेश लागू हो चुका है, लेकिन साफ तौर पर इनका कहना है कि पेशेंट्स को समझना होगा कि डॉक्टर भी अपना काम कर रहे हैं और हर एक डॉक्टर हर एक सेकंड के लिए पेशेंट के साथ अवेलेबल नहीं हो सकता। ये बात पेशेंट्स के जो रिलेटिव्स हैं, जो रिश्तेदार हैं, उनको भी समझनी होगी। और इसी पर आज सत्येंद्र जैन से जब सवाल मैंने पूछा था तो उनका ये कहना था कि बहुत ज़्यादा लोग जो है वो पैनिक में आ जा रहे हैं कोविड पॉजिटिव होते ही, ऐसे में सबको लग रहा है कि हॉस्पिटल जाना है और इसी वजह से पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो रही है।
हम्म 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 हम्म
तो ये एक चीज़ समझने की है कि तीन लेवल में कोविड पॉजिटिव्स हैं, माइल्ड है, मॉडरेट है, हाई है। अगर आप माइल्ड हैं तो आपको सिर्फ एक एक्स्ट्रा केयर की जरूरत है जो हॉस्पिटल्स में नहीं सेंटर्स में मिल रही है।
हम्म
मॉडरेट होने के लिए आपके लिए अलग सेंटर्स बनाए गए हैं, केवल जब आपको आई सी यू या वेंटिलेटर चाहिए तभी आपको हॉस्पिटल में एडमिट किया जाएगा।
जी बिल्कुल।
जी
प्रियंका, इस बीच हमारे साथ अमिताभ सिन्हा भी जुड़ गए हैं, उनके पास मैं जाऊं। एक सवाल और आपसे, वो ये कि ये लगातार अध्यादेश की बात की जा रही है, लेकिन मरीजों को जितना डॉक्टर को समझना है, डॉक्टरों को उतना मरीजों को समझना है, लेकिन ये जो एक एक पुल होना चाहिए, एक जो ब्रिज होना चाहिए, उसको ना बन पाने के लिए जिम्मेदार आज के समय में वो पेशेंट के रिश्तेदार हैं जो वहां पर जाकर मेस मचा रहे हैं या फिर माहौल बिगाड़ रहे हैं। ऐसे में विरोध तो वो कर रहे हैं, लेकिन और क्या क्या सेफ्टी मेजर्स अस्पताल के तौर पर उठाए जा रहे हैं, क्योंकि आप बता रही हैं कि लगातार खबरें आ रही हैं एल एन जे पी हॉस्पिटल से।
जी बिल्कुल, एल एन जे पी अस्पताल की ही बात करें तो क्योंकि सबसे पहला अस्पताल था जिसको कोविड अस्पताल में तब्दील किया गया था दिल्ली में, जो तमाम ज़्यादा केसेस थे, जो शुरुआती केसेस थे वो भी वहीं रहे। वो अब जमातियों की बात करें और अब जो नए केसेस आ रहे हैं वो भी वहाँ पर ट्रांसफर हो रहे हैं। तो नौबत तो बाउंसर्स रखने तक की आ गई थी प्रीति। तो ऐसे में फिलहाल जो अस्पताल प्रशासन है उनका कहना है कि हम सिक्योरिटी गार्ड्स को तैनात किए हुए हैं, लोगों को लगातार बताते हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके बाहर भी सिक्योरिटी गार्ड को एक्स्ट्रा तैनात किया जाता है कि अगर इस तरीके की कोई हीटेड आर्ग्यूमेंट या इस तरीके की कोई नौबत आ जाए तो ऐसे में डॉक्टर और नर्स को वहां से बाहर निकाला जा सके।
हम्म
लेकिन वाकई स्थिति डॉक्टरों के लिए दयनीय है।
हम्म जी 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 प्रियंका, आप हमारे साथ बने रहिए, अमिताभ हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
जी।
अमिताभ, कल ही सरकार अध्यादेश लाई है जो डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों के हक में है, जिस पर सात साल तक की सजा का प्रावधान है। लेकिन आज हम तस्वीर देख रहे हैं एल एन जे पी हॉस्पिटल की, डॉक्टर्स और उनके साथ जो स्वास्थ्य कर्मी हैं वो विरोध कर रहे हैं। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग नहीं हो पा रही है, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर इसी तरह विरोध होगा तो अध्यादेश को लेकर जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं वो भी बताने की और ज़रूरत है, और बताने की ज़रूरत है कि सरकार आपके साथ है, आप काम कीजिए, क्योंकि विरोध करेंगे तो बाकी चीज़ें प्रभावित होंगी।
देखिए, विरोध करने का एक तरीका, एक लोकतांत्रिक तरीका है, लेकिन सब अस्पतालों में है, अपने कोई घर अपने घर नहीं गया विरोध करते हुए। तो जाहिर तौर पर कल जो अध्यादेश जारी हुआ है इसकी इसको लागू कर दिया है सरकार ने। अध्यादेश के माध्यम से धीरे धीरे डॉक्टरों का डर कम होगा। जैसे जैसे पब्लिक को ये जानकारी होगी कि यहाँ कड़ी सज़ा में सिर्फ जेल ही नहीं, उन्हें फाइन भी देने का प्रावधान है इस अध्यादेश के माध्यम से। अगर वो डॉक्टरों को परेशान करते हैं, अगर वो स्वास्थ्य कर्मियों को परेशान करते हैं या कोरोना योद्धाओं को परेशान करते हैं, ऐसे में सरकार उन्हें जेल भी भेज सकती है, उन पर लाखों का जुर्माना भी लगा सकती है। ये बात एक दो दिन में सिंक इन जरूर करेगी प्रीति, और धीरे धीरे इन डॉक्टरों का दर्द दूर होगा जिन जो चौबीस घंटे दे रहे हैं उन कोरोना मरीजों को ठीक करने के लिए, शायद जिनके लिए जिनके लिए तमाम सेफ्टी किट्स की ज़रूरत होती है, जिसकी कमी भी भारत जैसे देश में है, जो विकासशील देश माना जाता था स्वास्थ्य के मामले में हमारे देश कई वेस्टर्न कंट्रीज हमसे आगे थे प्रीति, लेकिन फिर भी हम लोगों ने जिस तरह से काबू पाया है, जिस तरह से हमने स्वास्थ्य कर्मियों की सुरक्षा की सरकार ने चिंता की है, अध्यादेश लेकर आए हैं, जाहिर तौर पर मुझे लगता है एक दो दिन में ये सब केसेस धीरे धीरे कम हो जाएंगे।
लेकिन हम्म हम्म अमिताभ, ये सांकेतिक विरोध है, आप कह रहे हैं कि वो काम पर मौजूद है, लेकिन सच्चाई ये है कि ये दिल्ली की बात है, दूर दराज के इलाकों की बात नहीं है। दिल्ली में अध्यादेश आने के बाद भी अगर डॉक्टर्स विरोध करते हैं तो ये चिंता की बात है कि उनके भीतर ये कॉन्फिडेंस नहीं आया है कि उनकी सुरक्षा की जा रही है या उसके लिए अध्यादेश आया गया है। आप हमारे साथ बने रहिएगा। इस बीच ये खबर भी आ रही है कि दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने तबलीगी जमात के प्रमुख मौलाना साद के फार्म हाउस पर छापा मारा है, उनके परिवार वालों से पूछताछ की है। दिल्ली पुलिस ने मौलाना साद के परिवार वालों से यू पी के शामली में पूछताछ की है। मौलाना साद को शामली में फार्म हाउस में होने की जानकारी मिली थी, जिसी के तहत ये छापेमारी की गई है। तो ये इस वक्त की अहम खबर है।
सर आज यहाँ पे छापेमारी हुई है, क्या मामला?
सर कुछ बताएंगे क्या किस तरीके को लेकर के यहाँ छापेमारी की गई थी सर? और लगातार जो मौलाना साहब नहीं मिल रहे हैं सर, क्या नाकामी मानते हैं सर? दिल्ली क्राइम ब्रांच की गिरफ्तार नहीं कर पाई
सर आज ये मौलाना साद अंदर मिले हैं या या, या क्या छानबीन की है आपने?
ब्रांच की टीम गिरफ्तार नहीं कर पाई सर।
हमारे साथ दीपक, हमारे सहयोगी, इस खबर पर अपडेट के लिए जुड़ रहे हैं। दीपक, क्या जानकारी है शामली में साद की मौजूदगी को लेकर?
देखिए प्रीति, अभी तक क्राइम ब्रांच की टीमें जो है वहीं पर बनी हुई है और लगातार उन लोगों से बातचीत कर रही है जो उनके रिश्तेदार हैं या परिजन हैं, क्योंकि इन लोगों से क्राइम ब्रांच को काफ़ी कुछ हासिल हो सकता है। क्योंकि अभी तक मौलाना साद क्राइम ब्रांच की पकड़ से बाहर है, क्योंकि इससे पहले ये माना जा रहा था कि वो लगातार अपने टेप, जो ऑडियो टेप है, लोगों के बीच, आवाम के बीच फैलाना चाह रहा था, उन लोगों को कि सरकार की मदद करे, इस तरह के ऑडियो टेप्स आए थे, जिसके बाद क्राइम ब्रांच ने एकदम से सख्ती बरती है और कुछ ठिकानों पर उसके जो है छापेमारी की है। लेकिन अभी तक ये नहीं पता चल पाया कि मौलाना साद कहाँ पर है। हालांकि शामली में टीम को लगभग दो से ढाई घंटा हो चुका है और उनके परिजन जो हैं उनसे पूछताछ की जा रही है और मौलाना के बारे में, और साथ ही जो जमात में जो लोग जुड़े हुए थे, कितने लोग वहां से आए थे, इसकी डिटेल वहां पर खंगाली जा रही है प्रीति। लेकिन अभी तक मौलाना साद के बारे में क्राइम ब्रांच का कुछ कहना जो साफ नहीं हो पाया कि वो वहां पर है या नहीं। जी
अमिताभ भी हमारे साथ जुड़े हैं। अमिताभ, ये साद जो हैं ये लोगों को बता रहे हैं, जमातियों को बता रहे हैं कि आप सरकार का, पुलिस का सहयोग करें, लेकिन खुद जो जिम्मेदारी बता रहे हैं लोगों को अपना नहीं पा रहे हैं।
बिल्कुल, हुजूर ने आते आते बहुत देर कर दी प्रीति, ये बहुत ही जाहिर सी बात है, क्योंकि जब जमाती वहां से छिपे थे और जब पुलिस और प्रशासन के दबाव में निकले और देश भर में फैल गए, आपने हिंसा की खबरें आई, लोग अपने घरों से नहीं निकल रहे थे, स्वास्थ्य कर्मियों पे पत्थर बरसा रहे थे। देश भर में अगर दूसरे राउंड में अगर सरकार में और जनता में डर फैला है तो इन जमातियों के कारण ही फैला है। उस समय मौलाना साद कहाँ थे, ये भी सवाल है जो हर कोई पूछ रहा है और हर देश का हर नागरिक पूछ रहा है, चाहे वो चाहे वो पढ़ा लिखा मुसलमान ही क्यों ना हो, चाहे चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, ईसाई हो, हर कोई ये पूछ रहा है ये जमाती तब क्यों छुपे हुए थे। ऐसे में उनका ये बयान जारी करना दिखाता है कि अब उनको चिंता हो रही है, पुलिस छापेमारी कर रही है, पर उनका पता नहीं मिल रहा है। एक चीज़ तो साफ है, जब भी आएंगे कानून के हाथ से बचेंगे नहीं, और इतना तो साफ है आपदा प्रबंधन कानून जो है उसके तहत बड़े कड़े कड़े प्रावधान हैं कार्रवाई के, उनके खिलाफ जरूर होगी, सरकार ने संकेत दे दिया है।
अपनी ऑडियो में तो आवाज बड़ी बुलंद मौलाना साद करते नजर आ रहे हैं, लेकिन दीपक जरा बताइए कि जब उनकी गिरफ्तारी होगी तो कार्रवाई क्या होगी उसके ऊपर?
देखिए, जितना भी उनके मरकज में आने वालों का डेटा है उसके खिलाफ जब उसके खिलाफ पूछताछ होगी, साथ ही उनके जो अकाउंट में जितने भी अलग अलग जगह से पैसा आया है उसके बारे में डिटेलिंग होगी। और साथ ही जब मरकज में इतना बड़ा, जब राजधानी दिल्ली में सोलह मार्च को जब एक सौ चौवालीस सेक्शन लगा दिया गया था, उसके बावजूद भी उन्होंने उतनी भीड़ वहां पर क्यों रोक कर रखी थी और उन लोगों को एहतियातन कोई भी मास्क या सैनिटाइजर चीज़ें उपलब्ध नहीं हुई थी। जो जो एफ I R के जो सवाल है उनका जवाब उन्हें देना होगा और इसके खिलाफ क्राइम ब्रांच ने पूरी सख्ती से उनसे पूछताछ करने का मन बनाया है। लेकिन पहले क्राइम ब्रांच के पास अगर मौलाना साद आता है तो उसके बाद देखना होगा कि किस तरह से उससे पूछताछ होगी। प्रीति।
जी अमिताभ, एक और संदेह जो मौलाना साद को लेकर बना हुआ है वो ये कि क्वारंटीन उसने खुद को किया हुआ था, क्वारंटीन की समय सीमा खत्म हुई है, फिलहाल कोरोना वायरस का टेस्ट हुआ है, रिपोर्ट नहीं आई है। ये चिंता की बात कितनी है, क्योंकि तबलीगी के ही वो लोग हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा खेल बिगाड़ा है पूरे देश में कोरोना वायरस के मरीजों को लेकर।
ये तो जग जाहिर है, पूरे देश से नहीं छुपा हुआ है ये कि कैसे एक चिंता देश भर में फैली है इन जमात के लोगों के द्वारा। लेकिन सबसे बड़ी अहम बात है, मौलाना साद गा, गायब क्यों हो रहे हैं, इन्हें ये सामने क्यों नहीं आ रहे हैं? अगर अगर ई डी भी समन कर रहा है, अपने फार्म हाउस पे नहीं है, यहाँ दिल्ली में नहीं है, तो हैं कहाँ वो? प्रशासन, पुलिस उन्हें तमाम तरीकों से खोज रहा है, उन्हें नोटिस भेज रहा है। और एक चीज़ तो साफ है प्रीति, अब अब जहाँ भी हो कोरोना ठीक है धीरे धीरे ढीला पड़ जाएगा, सरकार काबू पालेगी, जनता साथ दे रही है लॉकडाउन में, लेकिन जब वो पकड़ में आएंगे तो आपदा प्रबंधन कानून बड़े सख्त हैं और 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 काफ़ी ये ये तो ये बीमारी फैलाने वाली बात तो बिल्कुल गलत है।
हम्म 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 हम्म
आप ये इसकी इसके लिए तो कड़ी से कड़ी सजा का प्रावधान है और जरूर उनको मिलेगी।
तो सच्चाई ये है कि जो ऊंट जो है वो पहाड़ के नीचे जब आएगा तब उसको समझ आएगा कि कितनी कठोर कार्रवाई उस पर होने वाली है, क्योंकि जो चूक, जो लापरवाही उसके जरिए हुई है उसका खमियाजा पूरा देश चुका रहा है। अमिताभ, आप हमारे साथ बने रहिएगा। इस बीच कोरोना के खिलाफ जारी जंग में सोनिया गांधी ने बीजेपी और केंद्र सरकार पर हमला बोल दिया है। कांग्रेस कार्य समिति की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई बैठक में सोनिया ने कहा है कि बीजेपी नफरत का वायरस फैला रही है और सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ रही है।
Uh, the central government does not appear to have a clear idea on how the situation will be managed after May the third.
इस खबर पर अरुण हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अरुण, लगातार ये कहा जा रहा है कि across the party line corona virus के खिलाफ जंग लड़नी चाहिए, लेकिन ऐसे वक्त में सोनिया गांधी के इस बयान को किस तरह से देखा जाए?
देखिए, कांग्रेस की जो अंतरिम अध्यक्ष हैं सोनिया गांधी ने कांग्रेस वर्किंग कमेटी की जो बैठक बुलाई थी वो कोरोना पर ही तैयारियां क्या चल रही हैं, देश के हालात क्या हैं और लॉकडाउन से मुश्किलें किस तरह की हैं, उस पर चर्चा के लिए बुलाई थी। राज्यों के मुख्यमंत्री भी, जो कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्री, उनको भी उसमें शामिल किया गया था। दो तीन मुख्य रूप से उन्होंने बातें कही हैं। पालघर की घटना जो हाल में हुई है उसके आलोक में उन्होंने एक बात यह कही है कि बीजेपी देश में नफरत का वायरस फैला रही है। साथ ही साथ केंद्र सरकार पर आरोप लगाया कि उन्होंने कई चिट्ठी लिखी, कई सुझाव लोगों से बात करके उन्होंने दिए, उनके सुझावों को माना नहीं गया है।
हम्म
एक आध सुझाव आंशिक तौर पर मान लिए गए हैं। एक आरोप बड़ा लगाया उन्होंने कि लॉकडाउन के पहले चरण में ही तकरीबन बारह करोड़ लोग बेरोजगार हो गए हैं और सरकार को इनके खातों में पचहत्तर सौ रुपए एक मुश्त डालना चाहिए। उनके सामने ही उनके राज्यों के जो शासित राज्य हैं कांग्रेस के, उनके मुख्यमंत्रियों ने पी पी ई किट नहीं होने, रैपिड टेस्टिंग किट नहीं मिलने और साथ ही साथ केंद्र सरकार की तरफ से उनका हिस्सा जो होता है टैक्स कलेक्शन में, उसके भी न मिलने का आरोप लगाया। और जो राहुल गांधी ने कहा वो अपनी ही बात को उन्होंने दोहराया कि लॉकडाउन से लॉकडाउन के बीच जरूरत यह है कि जहां पर रेड जोन है, जहां ज्यादा केसेज हैं कोरोना के, वहां पर तो ठीक है कि पूरी तरह से प्रतिबंध हो, लेकिन जिन इलाकों में केसेज कम है, थोड़ा राहत है, वहां पर कुछ गतिविधियां भी शुरू की जाएं, क्योंकि आने वाले महीनों में जो आर्थिक स्थिति होने वाली है उसको पहले से ही संभालना और सुधारना होगा।
हम्म हमारे साथ अमिताभ भी जुड़े हुए हैं। अमिताभ, उन्होंने कहा कि जो सुझाव है उनमें से इक्का दुक्का सुझाव लिया गया। उन्होंने कहा कि सांप्रदायिक वायरस फैलाने की कोशिश बीजेपी कर रही है, लेकिन मौजूदा वक्त में एक विपक्ष की भूमिका इसी तरह की होनी चाहिए जैसा कि सोनिया गांधी कह रही हैं अपने बयान में।
देखिए, दो चीज़ें साफ है। सरकार बार बार यही कह रही है कि अगर जमात के लोग फैले हैं तो जमात की गलती है, उन्होंने किसी धर्म का नाम नहीं लिया है, उन्होंने सिर्फ उसी और उसी जमात का नाम लिया है जिसको मुस्लिम धर्म गुरुओं ने भी जिसकी शिकायत की है। और जहां तक केंद्र और और बाकी विपक्षी दलों के समन्वय की बात है, प्रधानमंत्री हर बारी तमाम मुख्यमंत्रियों से चर्चा करते हैं जिसमें मुख्य कांग्रेस के ही मुख्यमंत्री होते हैं। जब लॉकडाउन जब की जब चल रहा था उस समय प्रधानमंत्री ने सोनिया गांधी से ही बात की थी, मनमोहन सिंह से बात की थी, तमाम विपक्ष के नेताओं से बात की थी। इसलिए यह कहना गलत ही होगा कि आपने किसी को अपने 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 सरकार ने सहयोग नहीं मांगा किसी का। अब जहां तक लॉकडाउन बढ़ाने की बात है, कुछ धीरे धीरे आर्थिक गतिविधियों को बढ़ाने की बात है, लॉकडाउन टू में धीरे धीरे गतिविधियां बढ़ी हैं, थोड़े कंस्ट्रक्शन को अलाउ किया गया है। अब धीरे धीरे आगे आने वाले दिनों में गतिविधियां बढ़ेंगी। प्रधानमंत्री सत्ताईस तारीख को फिर से बात करने वाले हैं, तमाम मुख्यमंत्रियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने वाले हैं। रविवार को उनका मन उनका मन की बात भी कार्यक्रम है। तो ये तमाम चीज़ें जो बताएंगी कि लॉकडाउन टू के बाद सरकार कैसे गतिविधियों को खोलेगी। तमाम सरकार के पास एग्जिट एग्जिट प्लान तैयार है लॉकडाउन थ्री का, लॉकडाउन टू के बाद का। अब देखते हैं उसको कैसे कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है। इंतजार अंत में हमें प्रधानमंत्री के बयान का, राष्ट्र के नाम संदेश का ही करना है, लेकिन सबसे बात हो रही है। और छियालीस हजार करोड़ वित्त मंत्रालय ने कल ही रिलीज किए हैं कोविड कोरोना से लड़ाई करने के लिए तमाम राज्यों को।
जी जी तो एक तरफा संवाद नहीं बल्कि हर तरह से बात करने की कोशिश अलग अलग मंचों पर प्रधानमंत्री मोदी करते रहे हैं। आप दोनों बने रहिए। इस बीच सोनिया गांधी के आरोपों पर बीजेपी ने पलटवार किया है। बीजेपी ने सोनिया गांधी पर देश को गुमराह करने की कोशिश का आरोप लगाया।
जिस तरह से कोरोना वायरस को लड़ने के लिए उसके खिलाफ एक बड़ी लड़ाई देश के प्रधानमंत्री जी एक सौ पैंतीस करोड़ हिंदुस्तानी को बचाने के लिए लड़ रहे हैं, और कांग्रेस अध्यक्ष का कहना कि हम लोग सांप्रदायिक वायरस फैला रहे हैं, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। कांग्रेस को हर चीज़ में सांप्रदायिकता दिखती है। आज उनका ये बयान, इसका दुरुपयोग पूरी दुनिया में होगा। उनको अपना बयान वापस लेना चाहिए। जिस तरह की भाषा कांग्रेस अध्यक्ष ने बोला है, इसकी घोर निंदा होनी चाहिए। इस देश में देश के प्रधानमंत्री एक सौ पैंतीस करोड़ हिंदुस्तानी को इकट्ठा और एकजुट करके कोरोना के खिलाफ एक बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं और कोई सांप्रदायिक आधार पर कोई भेदभाव नहीं हो रहा है।
कांग्रेस पार्टी और सोनिया गांधी जी को पहले ये जवाब देना चाहिए, क्यों राजस्थान में उनकी सरकार का एक विधायक एक गरीब से अन्न छीन लेता है क्योंकि वो बीजेपी समर्थक है, मोदी जी का समर्थक है। ये कैसा न्याय है? और महाराष्ट्र में दूसरी सरकार है, वहां दो संत और उनके ड्राइवर का निर्मम हत्या हो जाता है। क्यों? क्योंकि धर्म परिवर्तन का काम वहां खुलेआम चल रहा है। इन चीजों से तो कांग्रेस पार्टी भागेगी, चुप्पी साधेगी, लेकिन नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार पर वार करने का कोई मौका ही नहीं छोड़ेंगे। ऐसे समय में भी जब देश को एकजुट से काम करना है।
अमिताभ, बीजेपी लगातार सोनिया गांधी के मुद्दे पर घेर रही है, उनके बयान को लेकर यह भी कहा जा रहा है कि वो अपना बयान वापस लें, लेकिन सच्चाई ये है कि अगर विपक्ष कुछ कह रहा है तो उस पर तवज्जो तो देनी चाहिए बीजेपी को, क्योंकि सत्ता पक्ष है और अगर इस तरह के मामले आ रहे हैं, चाहे वो पालघर की बात हो या फिर तबलीगी की, तो कुछ तो बात होगी जो विपक्ष बात रख रहा है, तो इसको संज्ञान में लेने की आवश्यकता है कि नहीं है बीजेपी को?
देखिए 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 ये ये बीजेपी जरूर संज्ञान में ले रही है, लेकिन अगर आरोप लग रहा है तो बीजेपी उसका जवाब राजनीतिक तरीके से देगी जरूर। लेकिन जहां तक सरकार की बात है प्रीति, मैं बार बार अब यही दोहरा रहा हूं, कब विपक्ष के नेताओं को प्रधानमंत्री ने से संज्ञान में नहीं लिया है? मैंने पहले भी बताया, तमाम मुख्यमंत्रियों से लगातार बात चल रही है। चार बारी, चौथी बार प्रधानमंत्री सोमवार को बात करेंगे मुख्यमंत्रियों से, मनमोहन सिंह, सोनिया गांधी, शरद पवार से लेकर ममता बनर्जी, तमाम स्टालिन, किस नेता से प्रधानमंत्री ने बात नहीं की है लॉकडाउन को लेके? जब सबसे बात हो रही है, हर किसी से वो सलाह मांग रहे हैं, तो ऐसे में आरोप लगाना कहां तक जायज़ है? अगर ये आरोप जो सांप्रदायिकता सांप्रदायिकता का जहर फैलाने की बात सोनिया गांधी और कांग्रेस कर रही है, वो लगातार करती रही है, लेकिन अभी संकट की घड़ी है। आप सरकार को सलाह दो, क्या करना है सरकार को, क्या नहीं करना है। अगर प्रधानमंत्री आपसे सीधे बात कर रहे हैं, आप कहिए मुख्यमंत्रियों से बात कर रहे हैं, वो भी सलाह दे सकते हैं।
जी जी
खुला मंच है वहां पर, आप तमाम लोगों के साथ प्रधानमंत्री बात कर रहे हैं, तमाम मुख्यमंत्री वहां पर मौजूद हैं, फोन आ रहा है प्रधानमंत्री का तमाम नेताओं के पास। तो ये तमाम चीजें हैं जो विपक्ष को कम से कम संज्ञान में रखनी चाहिए, क्योंकि कोरोना से लड़ाई केवल अभी नहीं है कि पॉज बटन दबा दिया है, अभी कोरोना से लड़ाई कई महीनों की है।
बिल्कुल।
अभी जब तक साथ नहीं देंगे, जनता साथ नहीं देगी, तमाम दल साथ नहीं देंगे, लड़ाई जीतेंगे कैसे हम सब?
कम्युनिकेशन का जो समस्या है अरुण, जैसा अभी खुद अमिताभ भी बोल रहे हैं कि वो नहीं है। लगातार प्रधानमंत्री अलग अलग जगहों से, चाहे चीफ मिनिस्टर हो, सचिव हो या फिर विपक्षी दलों के नेता हो, उनसे बातचीत कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इस मौजूदा वक्त में बड़े संकट में एक ऐसा रास्ता निकाला जाए जिस पर पूरा देश एक साथ होकर चले। लेकिन कांग्रेस पार्टी को दिक्कत कहाँ ज्यादा आ रही है जिस पर उन्हें लगता है कि बीजेपी इस बात को ध्यान में नहीं ले रही है?
देखिए, मोटा मोटी दो चार बातें हैं जो कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी थी। पहली बात तो यह है कि वो ये कह रहे हैं कि एक स्पेशल पैकेज दीजिए, जो लघु और मध्यम उद्योग हैं, लगभग ग्यारह करोड़ लोग काम करते हैं उसमें, उनकी हालत खराब है, उनको एक स्पेशल पैकेज दीजिए। साथ ही साथ वो कह रहे हैं कि जिनका रोजगार चला गया, बारह करोड़ लोग हैं, उनके मुताबिक उनको पचहत्तर सौ रुपये एक मुश्त दीजिए। उनका कहना है कि सरकार नहीं दे रही है। राशन कार्ड जिनके पास नहीं है उनको भी राशन दिया जाए और एफ सी आई के गोदामों का मुंह खोलिए, राज्यों को ज्यादा दीजिए राशन। जो कांग्रेस के मुख्यमंत्री वो कह रहे हैं कि हमारा हिस्सा जो है जेन्युइन हिस्सा है राज्यों का, केंद्र सरकार के पास जो टैक्स कलेक्शन होता है उनका हिस्सा नहीं मिल रहा है। जैसे पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि उनको चौवालीस सौ करोड़ रुपए मिलना चाहिए जी एस टी का, वो नहीं मिला। साथ ही साथ वो लोग कह रहे हैं कि केंद्र सरकार के हाथ में ही कि पी पी ई किट वो कितनी भेजें, किस क्वालिटी की भेजें, वो पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल रही है। और रैपिड टेस्टिंग किट जो है वो एक लाख मांगा हमने, दस हजार ही हमको मिली। तो राज्यों की तरफ से और कांग्रेस की तरफ से जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उसको लेकर अधीर रंजन चौधरी लगातार सवाल उठा रहे हैं। सोनिया गांधी ने भी कहा, राहुल गांधी ने भी कहा कि देश के तमाम हिस्सों में जो फंसे हैं उनको उनके घर तक लाने की व्यवस्था की जानी चाहिए। तो विपक्ष है, विपक्ष की मांगे बहुत होती हैं, सबको संतुष्ट कर पाना मुश्किल होता है सरकार के लिए भी, लेकिन कांग्रेस को लगता है कि जो उनकी जेन्युइन बातें हैं उन तक कम से कम पहुंचा जाना चाहिए।
तो यानी कि कुल मिलाकर अरुण, चूक किसी से भी हो सकती है, वो चाहे सत्ता पक्ष हो विपक्ष हो, लेकिन मौजूदा संकट में एक बीच का रास्ता निकालकर सरकार को और विपक्ष को चलना होगा, जिससे जनता का हित हो और कोरोना वायरस से हम लड़ सके। आप दोनों का जुड़ने के लिए शुक्रिया। आगे भी अपडेट के लिए आपके साथ जुड़ते रहेंगे। इधर खबर, केंद्र सरकार के कर्मचारियों, पेंशन पाने वालों के महंगाई भत्ते बढ़ने पर रोक लगा दी गई है। कोरोना संकट की वजह से जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक इस पर रोक लगाई गई है। फिलहाल महंगाई भत्ता एक जनवरी दो हज़ार बीस से लागू होना था, यानी डेढ़ साल तक महंगाई भत्ता नहीं बढ़ेगा, अभी के हिसाब से ही वो दिया जाएगा। तो ये कोरोना वायरस से जुड़ा हुआ जो संकट का दौर चल रहा है, इसमें जो सरकारी केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं उनके लिए महत्वपूर्ण खबर है और साथ ही पेंशन पाने वालों के लिए जरूरी खबर है कि महंगाई भत्ता बढ़ाने पर रोक लगाई गई है और दो हज़ार इक्कीस तक इस पर रोक लगी है। फिलहाल महंगाई भत्ता एक जनवरी दो हज़ार बीस से लागू होना था, यानी डेढ़ साल तक महंगाई भत्ता अभी हाल फिलहाल नहीं बढ़ने वाला है, वो पहले के हिसाब से ही दिया जाएगा। इधर राजस्थान के सीकर से खबर है, जहां लॉकडाउन में फंसे मजदूरों को जिस स्कूल में ठहराया गया उन्होंने उस स्कूल को पेंट कर चमका दिया। हरियाणा और मध्य प्रदेश समेत दूसरे राज्यों के पचास से ज्यादा मजदूरों को इस स्कूल में रखा गया है।
जिनमें कुछ मजदूर स्कूल की दीवारों को पेंट करने में जुट गए, जबकि कई मजदूर पेंट कर रहे लोगों की मदद करते नजर आए। इनमें कुछ लोगों ने स्कूल की साफ सफाई का जिम्मा भी उठाया।
हमारे लड़के जो है पांच चार अपना रंग रोगन स्कूल के अंदर कर रहे हैं जी। हमारी व्यवस्था बहुत अच्छी है।
लॉकडाउन में फंसे इन मजदूरों के लिए स्कूल में ही खाना बनाया गया ताकि वो भूखे न रहें।
प्रतिदिन इनको स्पेशल डाइट दी जा रही है। एक दिन जैसे इनको खीर जलेबी दी गई, एक दिन इनको पूड़ी हलवा सब्जी दी गई।
इतना ही नहीं, इन मजदूरों की मदद के लिए गांव वाले भी आगे आए और उन्होंने खाने पीने का सामान स्कूल तक पहुंचाया।
इधर बिहार के दरभंगा में राज्य की सरकार के खिलाफ उनके ही एक विधायक ने सवाल उठा दिया है। सरकारी राशन की दुकानों में राशन बांटने के लिए सरकार ने बायोमेट्रिक पहचान करके ही राशन देने का नियम लागू किया। बीजेपी विधायक संजय सरावगी ने सरकार के इस फैसले से कोरोना फैलने का खतरा बताया है। विधायक ने सरकार से बायोमेट्रिक पहचान के तरीके से राशन बांटने के फैसले को वापस लेने की मांग की है। हालांकि सरकार में खाद्य मंत्री मदन सहनी ने सरकारी राशन की हर दुकान पर सैनिटाइजर दिए जाने का दावा किया है।
तो निश्चित रूप से पी डी एस में तो गरीब गुरबे लोग आते हैं, संक्रमण फैलने की संभावना है इससे।
लगता है कि सरकार।
इसको बंद कर मेरी आप राय पूछेंगे इसको निश्चित रूप से इसको जो है अभी जब तक संक्रमण का दौर है बायोमेट्रिक सिस्टम को बंद करना चाहिए।
सावधानी बरती जा रही है और हर जगह जो है दिन भर में सभी लाभुक को तीन भाग में बांट दिया गया है कि किनको कब बुलाना है और उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन पूरा पूरा किया जाएगा और सभी जगह पर साबुन, सैनिटाइजर सब चीज़ का व्यवस्था किया गया। उसके लिए अलग से राशि भी डीलर को मुहैया करा दिया गया है।
झारखंड के पलामू में यहाँ के मुख्य सब्जी बाजार को शिवाजी मैदान में शिफ्ट कर दिया गया है। बड़ा मैदान होने की वजह से शिवाजी मैदान में खरीदारों और दुकानदारों के बीच सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना आसान है। छोटे इलाके में सब्जी मंडी होने से एक जगह भीड़ इकट्ठा होने की संभावना रहती है। इसी बात का ध्यान रखते हुए सब्जी मंडी को बड़े मैदान में शिफ्ट किया गया है, जिससे कोरोना संक्रमण का खतरा कम हो गया है। हालांकि इससे सब्जी व्यापारियों को नुकसान भी हुआ है, क्योंकि नई जगह पर अभी ग्राहक कम ही आ रहे हैं। बिहार के गया में राशन बांटे जाने की खबर मिलने पर एक सरकारी दफ्तर के बाहर लोगों की भारी भीड़ जुट गई। इस बीच लंबी कतार में लोग खड़े नजर आए, जिसमें न ही सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा गया, न ही लोगों ने मास्क लगाया था। कई घंटों के इंतजार के बाद लोगों को राशन नहीं दिए जाने की सूचना दी गई, जिससे लोग परेशान हो गए। लेकिन फिर भी लोग वहां से नहीं हटे और पुलिस ने सख्ती दिखाकर लोगों को वहां से भगाया। लोगों का आरोप है कि वो राशन के लिए कई दिनों से परेशान हो रहे हैं। तो लोगों की परेशानी जायज़ है और उनका इस तरह से इकट्ठा होना जायज़ है, लेकिन समस्या ये है कि मौजूदा वक्त में इस तरह से अगर आप एकत्रित हो जाएंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। आप मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, ये सब बहुत ज़रूरी है, मौके की ज़रूरत है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो दिक्कतें बढ़ेंगी और कोरोना वायरस और ज़्यादा फैलेगा। हैदराबाद में रक्षा के क्षेत्र में रिसर्च करने वाली संस्था डी आर डी ओ ने दो कंटेनरों में कोरोना टेस्टिंग लैब तैयार की है। इन लैब को वहां के एक अस्पताल में तैयार किया गया।
और इन्हें महज पंद्रह दिन में तैयार करने का दावा भी किया गया। बताया गया कि इस खास टेस्टिंग लैब में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के लैब की सभी सुविधाएं मौजूद हैं। इतना ही नहीं, अगर जरूरत पड़ी तो इसे एक जगह से दूसरी जगह पर भी ले जाया जा सकता है।
डी आर डी ओ ने इस लैब को सिर्फ पंद्रह दिनों में तैयार कर दिया। ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है। खास बात यह है कि ये जो लैब है ये मूवेबल है, यानी इसको कहीं भी ले जाया जा सकता है। और जाहिर तौर पर इस वक्त की ज़रूरत भी यही है कि जहां भी ज़रूरत हो वहां इस तरह की लैब को पहुंचाया जा सके।
डी आर डी ओ के अधिकारी ने दावा किया कि इस लैब में एक दिन में एक हजार सैंपल टेस्ट किए जा सकते हैं।
जो भी सैंपल भी चेक करते बाहर कुछ भी नहीं आएगा। इसको हंड्रेड परसेंट सेफ्टी एनवायरनमेंट में लोग टेस्ट करना पड़ता है। ऐसा बनवाया गया है कि कम से कम एक थाउजेंड सैंपल्स कर सकते हैं एक आदमी।
बताया गया कि ऐसे लैब को तैयार करने में छह महीने का वक्त लग जाता है।
देखिए, सबसे बड़ी खबर अब यही है कि कोरोना संकट के बाद अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए सरकार जल्द ही एक इकोनॉमिक पैकेज घोषित कर सकती है और ये खास तौर से जो छोटे और मझोले उद्योग होंगे उनके लिए होंगे। आपको याद होगा कि मार्च में भी एक पैकेज आया था जो किसानों के लिए और गरीब लोगों के लिए था, एक लाख सत्तर हजार करोड़ का वो पैकेज था। अब खास तौर से जो मझोले सेक्टर हैं और जो छोटे उद्योग हैं, जिन्हें एम एस एम ई भी कहा जाता है, जिसमें माइक्रो, मीडियम और स्मॉल इंडस्ट्रीज आती है, उन सबको क्योंकि इस लॉकडाउन के कारण काफी नुकसान झेलना पड़ा है, तो उनके लिए एक पैकेज आ सकता है। और सरकार से इन लोगों ने मांग की है कि जी डी पी का करीब तीन से पाँच फीसदी का उन्हें राहत पैकेज दिया जाए, तो इस पर जल्दी सरकार फैसला ले सकती है।
हम्म
कल भी वित्त मंत्री के साथ प्रधानमंत्री की मुलाकात है, पिछले हफ्ते भी दोनों नेताओं की मुलाकात हुई थी और जो सूत्रों से जानकारी मिल रही है कि पैकेज लगभग फाइनल हो चुका है, जल्द ही घोषणा होगी।
जी हम्म हम्म तो विक्रांत हमारे साथ दिल्ली से जुड़े हुए हैं, साथ ही उत्तर प्रदेश से दीपक बिष्ट जुड़े हुए हैं, गुजरात से जनक दवे, महाराष्ट्र से आशीष दीक्षित, बिहार से चंद्रमोहन, मध्य प्रदेश से मनोज शर्मा और पंजाब से मोहित मल्होत्रा हमारे रिपोर्टर जुड़े हुए हैं लगातार। और इस बीच उत्तर प्रदेश से दीपक बिष्ट का रुख कर लेते हैं। दीपक, चीफ मिनिस्टर ने कुछ दिशा निर्देश दिए हैं, साथ ही कोरोना को लेकर क्या खबर है?
देखिए, अभी भी लगातार मैं बताना चाहूँगा कि साद को लेकर जो क्राइम ब्रांच की टीमें वहाँ पर पहुँची हैं, उसके बाद अब यहाँ पर अभी भी लगातार क्राइम ब्रांच की टीमें लगातार उन लोगों से बातचीत कर रही जो मौलाना साद के नज़दीकी थे और साथ ही कोरोना वायरस पर लगातार मौलाना साद जो है इतने तीन दिन से लगातार अपने ऑडियो क्लिप जो है वो रिलीज़ कर रहा था।
हम्म हम्म
तो क्राइम ब्रांच के सामने यही सवाल है कि जिन नज़दीकियों के सहारे वो ये सब कुछ कर रहा था वो अब सामने क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि वो लगातार जमातियों को ये निर्देश दे रहा था कि सरकार का वो बखूबी साथ दे और इस महामारी से लड़ने के लिए सरकार के साथ में सामने आए, लेकिन यहाँ पर खुद वो खुद सामने नहीं आ रहा, जिसके बाद क्राइम ब्रांच की टीम अब उसके उन ठिकानों की तरफ जा रही है जहाँ जहाँ पर उसके होने की तस्दीक हो सकती है।
तो गुजरात राज्य का रुख कर लेते हैं। जनक, क्या खबर है गुजरात से?
देखिए, आज के दिन की बड़ी खबर यही है कि जो स्वस्थ होने का जो रेशियो है वो आज काफ़ी अच्छी खबर लेकर आया है, जहां बड़ौदा में पैंतालीस जो मरीज हैं वो स्वस्थ होकर अपने क्वारंटीन सेंटर उनको रखा गया है, जबकि अहमदाबाद में चौबीस घंटे में उनतीस जितने मरीज हैं वो बिल्कुल स्वस्थ हो चुके हैं। तो जहां अहमदाबाद में हॉटस्पॉट बना हुआ है और तकरीबन पच्चीस सौ जो मामले हैं गुजरात में, उसमें पंद्रह सौ जितने मरीज अहमदाबाद से हैं।
हम्म
ऐसे में ये खबर काफ़ी राहत की बात है कि अब स्वस्थ होकर घर लौटने वाले मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है।
हम्म जी, महाराष्ट्र स्टेट का रुख कर लेते हैं। आशीष, क्या है वहां का वहां की सबसे बड़ी खबर इस वक्त?
जी बिल्कुल, आपको बताना चाहेंगे महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा कोरोना का प्रभाव है। करीब साढ़े पाँच हज़ार के ऊपर मरीजों की संख्या जो है वो पहुंच चुकी है। सरकार के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है वो झुग्गी झोपड़ियों की है, क्योंकि आज ही एक वीडियो जो है वो सामने आया है और उसमें धारावी का वो वीडियो है और साफ तौर पर दिखाया है कि लोगों में बिल्कुल जागरूकता अभी भी कोरोना को लेकर नहीं है। सोशल।
जी आशीष आएंगे आपके पास। चंद्रमोहन हमारे साथ जुड़े हुए हैं बिहार से। पटना से क्या बड़ी खबर आ रही है चंद्रमोहन?
बिल्कुल, देखिए राजधानी पटना से बड़ी खबर खाजपुरा से है, जहां आठ लोग एक ही मोहल्ले से कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके बाद पूरे इलाके को सील कर दिया गया है और साथ ही स्पेशल मजिस्ट्रेट की वहां पर तैनाती कर दी गई है। और साफ तौर पर यह कहा गया है कि जिनको भी घर से निकलना है उसके लिए दो घंटे का वक्त तय किया गया है। सुबह में लोग घर से निकलेंगे और सिर्फ उस वक्त सब्जी और दूध लोग खरीद पाएंगे और फिर उनको घर वापस जाना होगा। वहीं जो भी जो आठ लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं उनके संपर्क में जो भी लोग आए हैं, तकरीबन पाँच सौ लोग हैं, उन सबको क्वारंटीन सेंटर भेजा जाएगा। और साथ ही ये भी कहा गया है कि जो भी लोग इस मोहल्ले के रहने वाले हैं, अगर उनको जरा भी यह शक लगे कि उनको उस तरह का सिम्टम पाया जा रहा है तो तुरंत वहां के जो अधिकारी हैं उनको सूचित करें और साथ ही क्वारंटीन सेंटर पहुंचे और कोरोना की जांच कराएं। तो पटना के लिए सबसे बड़ी खबर यह है कि जो जो खाजपुरा इलाका है उसको पूरी तरह से सील किया गया है, एहतियात बरता जा रहा है इस इलाके में अभी।
हम्म जी मनोज है मध्य प्रदेश से हमारे साथ। बड़ी खबर क्या है मध्य प्रदेश से मनोज?
गुजरात की तरह मध्य प्रदेश से भी एक अच्छा ट्रेंड आया, क्योंकि मध्य प्रदेश में लगातार इंदौर भोपाल से मामले बढ़ रहे थे, लेकिन बीते चौबीस घंटे में सरकार के जो आंकड़े कहते हैं कि अड़तालीस कोरोना के जो मरीज थे वो अस्पतालों से डिस्चार्ज हुए, स्वस्थ हुए, और जो नई संख्या आई वो चालीस की आई, यानी अड़तालीस स्वस्थ और चालीस नए केस आए कोरोना के। तो जाहिर तौर पर सरकार कह रही है कि ये सुधरता हुआ ट्रेंड है। हालांकि अभी भी हज़ार, कम से कम डेढ़ हज़ार ऐसे सैंपल हैं जो अभी दिल्ली गए हुए हैं और मध्य प्रदेश के अलग अलग लैब, लैब में हैं, उनके नतीजे आना बाकी और शाम तक उनके नतीजे सामने होंगे, लेकिन फिलहाल स्वस्थ ज़्यादा है और नए मरीज कम हैं।
पंजाब का रुख कर लेते हैं, मोहित है। मोहित, क्या बड़ी खबर पंजाब से?
देखिए प्रीति, दिन की शुरुआत हुई एक बुरी खबर के साथ। एक छः महीने की बच्ची जिसको जिसके दिल की सर्जरी की गई थी, उसके दिल में छेद था पी जी आई चंडीगढ़ में, वो कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी एक दिन पहले और आज उसकी मौत हो गई। इस बुरी खबर के साथ चंडीगढ़ और पंजाब के लिए दिन की शुरुआत हुई। वो पंजाब के लुधियाना की रहने वाली थी। और और दूसरी बात यह है कि पंजाब जो लगातार ये दावा कर रहा है कि हम लॉकडाउन की तैयारी, लॉकडाउन से बाहर निकलने की एग्जिट प्लान बनाने की तैयारी कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज को शुरू करने की बात हो रही है, उसको एक बड़ा झटका लगा उस स्टेट को, पंजाब को।
एक ही दिन में इक्कीस पॉजिटिव मामले सामने आए हैं पिछले चौबीस घंटे में, और उसमें सी एम जो है पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह, उनकी जो सी एम सिटी है पटियाला, वहीं के ही अठारह मामले हैं।
हम्म
तो ये एक बड़ा झटका है पंजाब के लिए। तो क्या अगले दो दिन में जो captain Amarinder Singh exit plan लाने वाले थे, लॉकडाउन से कैसे बाहर निकला जाएगा, क्या क्या और छूट दी जाएगी, उसको झटका लग सकता है, ये देखने वाली बात होगी। अगले चौबीस से अड़तालीस घंटे के और क्या आंकड़े निकल कर आते हैं कोरोना पॉजिटिव केसों की, उसके ऊपर फिलहाल पंजाब सरकार की नजर है।
हम्म जी बिल्कुल, आप खबर को ट्रैक करते रहिए।
प्रीति।
विक्रांत का रुख कर लेते हैं। विक्रांत, कोरोना वायरस के संकट के दौरान ये बी जे पी और कांग्रेस की पॉलिटिक्स क्या चल रही है?
देखिए, बिल्कुल आज कांग्रेस कार्य समिति की बैठक थी जिसमें सोनिया गांधी जो कांग्रेस अध्यक्ष हैं उन्होंने अपना जो अध्यक्षीय भाषण दिया उसमें उन्होंने काफ़ी आरोप लगाए बी जे पी पर, केंद्र सरकार पर, और यहां तक कह दिया कि केंद्र सरकार जो बी जे पी जो है वो नफरत का वायरस फैला रही है। निश्चित तौर पर एक गंभीर आरोप, बड़ा आरोप उन्होंने लगाया और सरकार की तरफ से भी तुरंत पलटवार आया। सरकार के कई प्रवक्ता सामने आए, लेकिन अभी कुछ देर पहले केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने अपना जवाब दिया और ये कहा कि इस समय जब पूरा देश एकजुट होकर के कोरोना के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है तो कांग्रेस इस तरीके के आरोप लगा रही है जो पूरी तरीके से दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म
सरकार अपने इलाज में, राहत कार्यों में किसी तरह की कोई भेदभाव नहीं कर रही और ऐसे समय में समाज को बांटने की कोशिश की जा रही है।
ठीक
तो ये निश्चित तौर पर चिंता की बात है कि कोरोना के संकट काल के समय में भी राजनीतिक दलों की तरफ से एक दूसरे पर इस तरीके के आरोप सामने आ रहे हैं।
जी। दीपक बिष्ट, उत्तर प्रदेश सरकार क्या एक्शन लेने जा रही है कोरोना से नियंत्रण को लेकर और क्या कदम उठाए जा रहे हैं ऐसे वक्त में जब नोएडा हॉटस्पॉट है?
बिल्कुल निश्चित तौर पर प्रीति, क्योंकि देखिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार जो अपने अधिकारी हैं उनकी मीटिंग ले रहे हैं, हर पल पल की रिपोर्ट वो ले रहे हैं, चाहे वो दिल्ली से आने वाले सभी बॉर्डर हों, चाहे गाजियाबाद हो, नोएडा हो, और जितने भी हॉटस्पॉट इलाके हैं पूरे उत्तर प्रदेश के जो जो ज़िले उन्होंने चिन्हित किए हैं वहाँ पर उन्होंने पूरी तरह से सख्ती करने के लिए आदेश दिए हैं। पुलिस को सीधा कहा गया है कि किसी भी एक ज़िले के दूसरे ज़िले में ना आए। साथ ही जिस तरह से बॉर्डर है, खासतौर से दिल्ली से आने वाले लोगों की तादाद यहाँ पर हुई हुई थी और उसके बाद कई ऐसे केस आए थे जिसके बाद सजग हो गया है प्रशासन और यहाँ पर इस तरह के केसेस की हर पल बढ़ोतरी हुई थी, जिसके बाद ये सख्ती से लागू किया गया है नोएडा और जो गाजियाबाद है वहाँ पर।
हम्म
तो कुल मिला के कहना होगा कि अभी आगे वाले जो आने वाले और ज़िले हैं उन पर भी इस तरह से सख्ती कायम हो सकती है।
जी जी जनक, गुजरात ऐसा स्टेट है जहां सबसे ज्यादा मामले हैं, ऐसे में सरकार की तैयारी आगे क्या है?
देखिए, सरकार की ओर से बार बार दावा किया जा रहा है कि वो जो सैंपलिंग है, ये जो आंकड़ा जो बढ़ा है वो ज़्यादा सैंपलिंग की तकरीबन अड़तीस हज़ार उनचालीस हज़ार जितने उन्होंने टेस्ट किए और उसके चलते ये आंकड़ा ज़्यादा आया है। और यही उनकी जो जो प्रोसेस है वो लगातार आए दिन में चा, चालू रहेगी। पर प्रीति, एक और खबर है जो थोड़ी चौंकाने वाली है। पाटन जिले से आ रही हैं दो मरीज जो पॉजिटिव थे, उनको जब उनका रिपोर्ट जब उनको ट्रीटमेंट के बाद जब नेगेटिव हुआ और जब क्वारंटीन सेंटर में रखा गया तो कुछ दिन बाद वापस उनका टेस्ट पॉजिटिव आया है। तो ये जो मामले हैं वो चौंकाने वाला है, चूँकि एक मरीज दो मरीज जो पहले पॉजिटिव थे उनकी ट्रीटमेंट हुई, वो नेगेटिव हुए, उनके बाद डिस्चार्ज हुआ और उसके बाद वो वापस पॉजिटिव पाए गए हैं। तो इस तरीके के अगर मामले सामने आते हैं तो प्रशासनिक चिंता जरूर बढ़ेगी।
जी चंद्रमोहन, बिहार से लगातार ये खबर आ रही है कि टेस्टिंग कम हो रही है इसलिए मामले कम आ रहे हैं सामने, सरकार इसको लेकर क्या सोच रही है?
प्रीति।
बिल्कुल, देखिए अधिकारियों की बैठक हुई थी और उसमें साफ तौर पर यह निर्णय लिया गया है कि और भी जो बड़े मेडिकल कॉलेज हैं बिहार में उन जगह पर टेस्टिंग सेंटर बढ़ाई जाए और साथ ही ये जितने अधिक हो सकें जो लोग पहुंचने वाले क्वारंटीन सेंटर में हो या फिर जो भी संदिग्ध हैं उनकी जल्द से जल्द जांच पूरी कर ली जाए। इसके लिए एक स्पेशल टीम बनाई गई है। साथ ही पूरे बिहार के लोगों का स्क्रीनिंग प्लान बिहार गवर्नमेंट ने बनाया है और कई जिले में यह स्क्रीनिंग शुरू भी हो गया है, जहां पर एक आंगनबाड़ी सेविका, अस्पताल के कर्मचारी, साथ ही पुलिस के जवान लोग मौजूद रहते हैं और घर घर पहुंचते हैं और लोगों से पूछते हैं कि क्या कोई उनके पास सिम्टम है, क्या कोई बाहर से आके ठहरा हुआ था या क्या पंद्रह दिनों के अंदर कोई बाहर से आया गया था। तो इसकी पूरी जानकारी ली जा रही है। पूरे बिहार में स्क्रीनिंग चलाया जा रहा है और राज्य सरकार की ओर से जो बैठक की गई थी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के ओर से जो बैठक की गई थी अधिकारियों के साथ, उसमें सख्त निर्देश दिया गया है कि पी एच सी को भी एक्टिवेट किया जाए, जहां लोग पहुंचते हैं अगर थोड़ा भी सिम्टम उन, उन, उनमें पाया जाता है तो उन्हें सीधे अस्पताल में पहुंचाया जाए और उनका सैंपल लेकर टेस्ट के लिए भेजा जाए कि उनकी क्या हालात है। तो पूरे जो है उसको तेजी में लाने के लिए जो टेस्ट है उसके लिए भी एक प्लान बनाया गया है और साथ ही स्क्रीनिंग का काम भी लगातार बिहार में चल रहा है।
जी मनोज से खबर ये आ रही है कि मध्य प्रदेश में नई नवेली जो सरकार के मंत्री है वही कह रहे हैं कि पुरानी सरकार की वजह से इस तरह कोरोना वायरस के केसेस बढ़ रहे हैं। ये कोरोना संकट के दौर में पार्टी पॉलिटिक्स शुरू हो गई है।
वाकई सीधी सीधी राजनीति चल रही है। जो गृह जो गृह मंत्री है, साथ ही साथ मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री भी हैं डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, वो सीधे तौर पर कह रहे हैं कि जो कमलनाथ की सरकार थी, कमलनाथ की सरकार के उस वक्त में आईफा अवार्ड की तैयारी होती रही और कमलनाथ उस समय अपना तमाम ध्यान, अपनी सारी मसरूफियत जो उनकी थी वो सलमान खान, जैकलीन फर्नांडिस, ये तमाम बातों के आरोप लगा रहे हैं कि वो उनके साथ आईफा अवार्ड के ऑर्गेनाइजेशन के लिए मसरूफ रहे और साथ ही साथ उन्होंने इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि जो जमाती हैं वो इंदौर में आ रहे हैं और लगातार इंदौर में आते चले जा रहे हैं। ये आरोप लगाए, जिसका कांग्रेस सीधे तौर पर कह रही है कि बेबुनियाद आरोप है। उस समय कोरोना इस स्तर पर मध्य प्रदेश में नहीं फैला था। बेहतर होगा कि शिवराज की सरकार और शिवराज के मंत्री अभी कोरोना का की तरफ ध्यान दें और इंदौर में लगातार बढ़ रही मौतें और मृत्यु दर का जो सबसे बड़ा आंकड़ा इंदौर है, इंदौर में है कोरोना का, उसे ठीक करने की तरफ अपना ध्यान दें।
हम्म जी मोहित, पंजाब में किसानों की फसलें इस वक्त खेतों में खड़ी है, क्या रोड मैप है सरकार का, कोई नुकसान ना हो किसान को?
देखिए, पंजाब सरकार दावा तो कर रही है कि उनकी तरफ से लगातार तमाम कोशिशें की जा रही हैं, अगर किसान मंडियों में आएंगे तो उनको सैनिटाइज़र दिए जाएंगे, उनके लिए पीने के पानी का बंदोबस्त होगा। लेकिन जब ग्राउंड लेवल पर हम खुद जाकर देख रहे हैं और जो किसानों से जानकारी मिल रही है तो अभी भी बहुत सुधार करने की आवश्यकता है। तो ऐसे में सरकार के दावों पर की जो बात है वो खरी खरी नहीं उतर रही है। किसान इस बात को नहीं मान रहे। उनका कहना है कि मंडियों में उनको काफ़ी परेशानी है, काफ़ी दिक्कत है और पंजाब में हर साल जो फसल होती है गेहूं की वो अपना ही रिकॉर्ड तोड़ देती है। इस साल भी बम्पर फसल होने का अनुमान है। ऐसे में इस फसल को किस तरह से आप अपनी मंडियों में रखेंगे, किस तरह से आगे गोदामों में भेजेंगे, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल सरकार जो कोशिश कर रही है उससे किसान खुश नहीं है। जी।
जी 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 विक्रांत, रैपिड टेस्टिंग तो रुकी हुई है, तो दिल्ली सरकार की तैयारी क्या है इसको लेकर?
देखिए, सिर्फ दिल्ली सरकार नहीं, पूरी इस समय जितने भी राज्य हैं उन सब की निगाहें आज आई सी एम आर पर है, क्योंकि दो दिन पहले आई सी एम आर ने ये कहा था कि रैपिड किट जो आई हैं उनका प्रयोग रोक दिया जाए, क्योंकि उसमें काफ़ी ये देखा गया था कि नतीजे सही नहीं आ रहे थे। तो दो दिन के लिए रैपिड एक्शन रैपिड किट जो है उनका प्रयोग रोका था आई सी एम आर ने। आज चार बजे के करीब स्वास्थ्य मंत्रालय की जो पी सी ए होगी उसमें आई सी एम आर के प्रतिनिधि भी आते हैं, तो ये साफ होगा कि अब राज्य इसका प्रयोग कर सकेंगे या नहीं। दिल्ली भी इंतजार कर रही है, क्योंकि दिल्ली ने अपने हॉटस्पॉट जितने भी इलाके हैं उनमें सब में बड़े पैमाने पर रैपिड किट के माध्यम से एक अभियान चलाने का फैसला किया था, लेकिन एक ही दिन वो अभियान चल पाया था, उसके बाद रोक दिया गया था क्योंकि आई सी एम आर का निर्देश था। तो आज ये उम्मीद की जा रही है कि आई सी एम आर के निर्देश के बाद रैपिड किट पर का इस्तेमाल किया जाए या ना किया जाए, इन सब चीज़ों पर आज रुख साफ होगा।
जनक, गुजरात के सी एम का क्या हाल है? खबर ये आई थी कि वो सेल्फ क्वारंटीन में थे।